नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है सभी केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के एकमात्र भरोसेमंद YouTube channel government employees welfare के नए और फ्रेश वीडियो में। आ, आ गया आठवें पे कमीशन पर फाइनल फैसला, इतनी बढ़ेगी सैलरी और पेंशन। जी हाँ, क्या सरकार का है ये मास्टर स्ट्रोक? तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं इस बड़ी खबर को विस्तार से कि आखिर क्या लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन निकल के सामने आ रही है सभी केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए। तो वीडियो के अंत तक जरूर देखिए और चैनल पर अगर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आने वाली हर लेटेस्ट खबर हमेशा आपको मिलती रहेगी। तो साथियों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, दैनिक भास्कर की ओर से एक दिन पहले ये लेटेस्ट न्यूज़ जो है वो जारी की गई है। हर महीने एक से दस हज़ार रुपये तक ज़्यादा मिलेंगे कर्मचारियों का पचास फीसदी DA मूल वेतन में होगा मर्ज, DA बढ़ने पर एचआरए और टीए में होगा फ़ायदा। जैसा कि साथियों आप सभी को पता होगा कि अभी हाल ही में लोकसभा में जो मानसून सत्र चल रहा था उसमें लोकसभा में सरकार ने आठवें पे कमीशन के गठन को लेकर फिलहाल मना किया है कि सरकार ने कहा है कि ऐसा हमारे पास कोई प्रपोजल नहीं है, फ़िलहाल हम ऐसा विचार नहीं कर रहे हैं जिसमें आठवें पे कमीशन का गठन किया जाए। इसी बीच फिलहाल ये मध्य प्रदेश से खबर निकल के सामने आ रही है कि कर्मचारियों का पचास फीसदी DA मूल वेतन में होगा मर्ज, और ये जानकारी दैनिक भास्कर की ओर से साझा की गई है। जी हाँ साथियों, इस खबर में बताया गया है कि मध्य प्रदेश में अधिकारी और कर्मचारियों का महंगाई भत्ता DA 50 परसेंट होने पर उसे मूल वेतन में मर्ज कर दिया जाएगा। प्रदेश में अभी जो कर्मचारियों को जो महंगाई भत्ता मिल रहा है वो छियालीस परसेंट DA मिल रहा है। राज्य सरकार द्वारा इसमें दीपावली तक चार फीसदी वृद्धि का जो प्रस्तावित है, ये कवायद सातवें वेतन आयोग की अनुशंसाओं के आधार पर की जा रही है, जिसके हिसाब से DA 50 परसेंट होने पर उसे मूल वेतन में मर्ज कर दिया जाएगा। यदि अभी वेतन पचास हज़ार रुपये हैं और DA 50 परसेंट होने पर पच्चीस हज़ार रुपये मूल वेतन में मर्ज होने पर वेतन सेवेंटी फाइव थाउजेंड हो जाएगा और महंगाई भत्ता ज़ीरो हो जाएगा। आगे जब DA बढ़ेगा तो कर्मचारियों को उसी अनुपात में वेतन बढ़ेगा। इसका फ़ायदा DA में तो मिलेगा ही, साथ में महंगाई भत्ता, मकान किराया भत्ता और यात्रा भत्ता यानी टीए में भी बढ़ोतरी होगी। इससे कर्मचारियों को एक हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक का फ़ायदा मिलेगा। मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा का कहना है कि प्रदेश की सरकार कर्मचारियों की हितैषी है और वित्तीय स्थिति को देखते हुए आगे फैसले लिए जाएंगे। तो क्या DA को वास्तव में मर्ज किया जाएगा, इसको लेकर ये लेटेस्ट जानकारी जो है वो दैनिक भास्कर की ओर से साझा की गई है। हालांकि इसको लेकर गवर्नमेंट की ओर से कोई ऑफिशियल ऑर्डर जारी नहीं किए गए हैं। तो इसको लेकर आपकी क्या ओपिनियन है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। क्या DA मर्ज होना चाहिए 50 परसेंट या फिर आठवें पे कमीशन का गठन होना चाहिए, आपकी क्या मांग है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखिए। तो ये थी एक लेटेस्ट जानकारी सभी केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। बाकी जानकारी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं।